हेलो स्टूडेंट्स, आज हम वर्कशीट 60 करेंगे which is continuation of circle. तो इसमें आज हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल्स के बारे में पढ़ेंगे। अब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है? एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों वर्टिसेस सर्कल के ऊपर होते हैं, उसे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। अब इसके ऊपर बेस्ड एक थ्योरम है which is very important theorem. उसमें ये थ्योरम है कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल्स के अपोजिट एंगल्स का जो सम है वो 180 होता है। यानी कि जैसे इसमें आप देख रहे हैं angle A B C plus angle A D C, इन दोनों का सम भी 180 होगा, और एंगल डी ए बी और डी सी बी, इन दोनों का सम भी 180 होगा। और इसका जो कन्वर्स है वो भी ट्रू होगा कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल है और उसके अपोजिट एंगल्स का सम 180 है, यानी जैसे यहाँ पर Q और S का सम 180 और P और R का सम भी 180 है, तो क्या ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा? तो इसका आंसर है यस, ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा। यानी कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो अपोजिट एंगल्स का सम 180 होगा, और अगर एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसके अपोजिट एंगल्स का सम 180 है तो वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा। तो इस रिजल्ट को यूज करके हम आगे क्वेश्चंस करते हैं, ट्राई करते हैं। तो देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है कि आपको एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है, क्वाड्रिलेटरल है साइक्लिक आपको दिख रहा है यहाँ पर। इसमें ये एंगल 70 दिया है, ये 30 दिया है, और आपको ये एंगल BCD आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ देखते हैं ये 30 है, ये 70 है, और आपको BCD angle find करना है। तो अब यहाँ पर हमें इसको कई तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन जो ज्यादा आसान तरीका है मैं आपको वो आसान वो तरीका बता रही हूँ। अब देखिए यहाँ पर ये जो एंगल BAC है और ये जो एंगल BDC है, ये angle in the same segment है, और इसके पहले वाले वर्कशीट में हमने ये डिस्कस किया था कि angles in the same segment equal होते हैं। अब ये देखिए ये इसी आर्क से ये दोनों एंगल्स बन रहे हैं सेम सेगमेंट में, तो अगर ये 30 है तो ये भी 30 होगा। तो ये दो, ये 30 आ गया। अब इस ट्रायंगल को कंसिडर करें तो इसमें ये 30 है, ये 70 है, तो ये कितना हो जाएगा 180 माइनस 70 और 30 का सम, यानी कि 100, यानी 180 माइनस 100 हो जाएगा, ये एंगल 80 आ जाएगा। यानी इसको दोबारा देखते हैं कि एंगल, ये दोनों एंगल्स तो 30 हो गए थे। अब इस ट्रायंगल BDC में इन तीनों का सम 180 है, तो यहाँ से एंगल BCD हमारा 80 डिग्रीज आ जाएगा। तो ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन में आपको दिया है कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, इसमें साइड PS को एक PQRS cyclic quadrilateral है, साइड PS को एक्सटेंड करके A तक ले गए हैं, और इसमें PQR angle अगर 80 है तो आपको ASR angle निकालना है। अब इसको समझ लेते हैं कि ये 80 है और ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो इसके जो अपोजिट एंगल्स का सम है वो वन एटी होगा तो ये 80 है तो ये 180 माइनस एटी यानी 100 हो गया। और अगेन अब ये ए एस आर एंगल और पी एस आर एंगल ये दोनों लीनियर पेयर हैं तो लीनियर पेयर का सम 180 होता है तो अगर ये 100 है तो ये 180 माइनस हंड्रेड यानी कि ये 80 हो जाएगा। यानी इसको देख लेते हैं since P Q R S is a cyclic quadrilateral तो angle P Q R plus angle P S R इनका सम 180 होगा। Sum of opposite angles of a cyclic quadrilateral is 180 तो देयरफॉर पी एस आर कितना आ गया हमारा? 100 आ गया। और लेकिन ये दोनों लीनियर पेयर है तो इसलिए इन दोनों का सम 180 होगा, इसलिए आर एस ए और A S R both are the same thing तो वन ये 80 डिग्रीज आ गया therefore angle A S R is 80 degrees.